हेलो डियर स्टूडेंट्स, आप सभी को आज का प्यारा सा गुड मॉर्निंग। और प्रीवियस वीडियो में हमने apiculture शुरू किया था और उस वीडियो में हमने apiculture का जस्ट इंट्रोडक्शन पढ़ा था और टाइप्स ऑफ हनी बीज पढ़ी थी हमने। हनी बीज की डिफरेंट जो स्पीशीज़ होती हैं उनके बारे में पढ़ा था और हनी बीज की जो कॉलोनी होती है उसमें कौन-कौन से टाइप्स के मेंबर्स रहते हैं ये हमने कवर किया था। और आज के वीडियो में हम उसी को आगे कंटिन्यू करते हुए उसकी हनी बीज की लाइफ साइकिल को शुरू करते हैं। तो हनी बीज का जो जीवन होता है उसमें जो क्वीन होती है जिसके बारे में हमने कल पढ़ा था, तो सेवन डे ओल्ड क्वीन उसका जो पहले वाला कॉम होता है उससे वो अलग होती है। उससे अलग होकर वो अपने साथ बहुत सारे उसकी कॉलोनी के जो मेंबर्स होते हैं उनको लेकर के प्लस उस कॉलोनी में ड्रोन भी शामिल होते हैं। और ड्रोन के बारे में हमने कल पढ़ा ही था कि ये नर प्राणी होता है, नर इंसेक्ट होता है ये हनी बीज का। तो उन सबको साथ लेकर के वो एक नई जगह उड़ने को जाती है। तो इसे हम नप्शल या मैरिज फ्लाइट भी कहते हैं। और वो जो सारी जो कॉलोनी है वो अलग जा कर के अपना नेस्ट, अपना कॉम बनाती है। तो यहाँ से उनकी लाइफ स्टार्ट होती है। कल भी हमने बात की थी ड्रोन का जो वर्क होता है वो होता है क्वीन को फर्टिलाइज करना। तो इसी मैरिज फ्लाइट के दौरान, नप्शल फ्लाइट के दौरान ही जो ड्रोन होते हैं वो क्वीन को फर्टिलाइज करते हैं, उनमें फर्टिलाइजेशन होता है, वो अपने स्पर्म क्वीन को डोनेट करते हैं। और जो क्वीन होती है वो अपने स्पर्मेथिका में उन स्पर्म को स्टोर कर लेती है। फिर जो स्पर्म होते हैं चूँकि वो अब क्वीन के पास होते हैं तो उसी के पास ये कंट्रोल होता है कि वो कब स्पर्म को फिर रिलीज़ करती है एग्स को फर्टिलाइज करने के लिए। इस डायग्राम में भी यहाँ आपको दिखाई दे रहा है ये जो सेल है, अब ये जो अलग-अलग आपको बॉक्स दिख रहे हैं ये सारे बॉक्स जो हनी, हनी बीज का कॉम है उसमें ये प्रेजेंट होते हैं। अलग, इनको हम सेल कहते हैं। अलग-अलग पार्ट हैं ये कॉम के, हाइव के अलग-अलग पार्ट हैं, उन्हें हम सेल कहते हैं। इन सेल्स में यहाँ ये जो ये वाली सेल आपको दिख रही है, यहाँ पर ये एग प्रेजेंट है। फिर एग से आफ्टर फर्टिलाइजेशन बनता है लार्वा, ये लार्वा की सेल है।
लार्वा से फिर बनता है प्यूपा और ये यहाँ पर एडल्ट हनी बी का डेवलपमेंट यहाँ पर हो चुका है। तो इस तरह से इन डिफरेंट डिफरेंट सेल्स में एग, लार्वा, प्यूपा, एडल्ट इस तरह से ये इनका विकास होता है। नेक्स्ट हम ये देखते हैं, uh, कल भी हमने थोड़ा सा डिस्कस किया था कि जो क्वीन, वर्कर और ड्रोन होते हैं उनका विकास कौन-कौन से एग्स से होता है। यहाँ हम ये देखें इस फ्लो चार्ट में क्वीन के द्वारा अंडे दिए जाते हैं। अब ये जो अंडे होते हैं वो फर्टिलाइज किए जाते हैं स्पर्म के द्वारा। यहाँ ये फर्टिलाइजेशन हो रहा है। फर्टिलाइजेशन के बाद दो चांसेस होते हैं। उन फर्टिलाइज्ड एग से या तो क्वीन का डेवलपमेंट होता है या फिर वर्कर का डेवलपमेंट होता है। अब ये जो डेवलपमेंट है वो इस बात पर डिपेंड करता है कि उनको क्या फीड दिया जा रहा है, वो क्वीन में डेवलप होंगे या फिर वो वर्कर में डेवलप होंगे। यहाँ पर ये बात यहाँ आपको नोट करनी है कि क्वीन और वर्कर दोनों क्या हैं, फर्टिलाइज्ड हैं, और फर्टिलाइज्ड मीन्स उनमें नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स हैं वो टू सेट हैं, डबल नंबर ऑफ क्रोमोसोम यानी क्रोमोसोम्स के दो सेट यहाँ पर प्रेजेंट हैं। एक जो सेट है क्रोमोसोम्स का वो क्वीन से मिला है और दूसरा सेट है वो ड्रोन से मिला है। तो इस तरह से ये जो एग होते हैं वो टू एन होते हैं। टू एन मीन्स डिप्लॉइड, द्विगुणित नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स। अब ये जो फर्टिलाइज्ड एग हैं वो इस बात पर डिपेंड करते हैं कि उनको कौन सा फीड दिया जा रहा है, उनको भोजन में क्या वो खा रहे हैं। तो इसकी दो कंडीशन हैं। अगर उनको फीड रॉयल जेली या हैवी फीडिंग, रॉयल जेली जो एक स्पेशल इनका फीड होता है, अगर वो रॉयल जेली इनको दिया जा रहा है तो वो डेवलप होते हैं क्वीन में। और ये एक स्पेशल फीड होता है, ये आपके कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में भी पूछा जा सकता है कि रॉयल जेली मिलने वाले जो एग हैं उनका डेवलपमेंट किसमें होता है। तो जिनको रॉयल जेली दी जाती है वो क्वीन में डेवलप होते हैं। अब ये जो रॉयल जेली होती है वो वर्कर के द्वारा ही सिक्रीट की जाती है। एक वर्कर के द्वारा सिक्रीट किया जाने वाला एक स्पेशल सिक्रीशन होता है, ये ग्लैंडुलर सिक्रीशन होता है जो ग्लैंड्स के द्वारा सिक्रीट किया जाता है वर्कर के द्वारा। तो अगर रॉयल जेली जिसको मिलती है वो क्वीन में डेवलप होती है और क्वीन जो होती है वो एक ही क्वीन का डेवलपमेंट होता है। फिर ये एक क्वीन का डेवलपमेंट होने के बाद ये दूसरे क्वींस को डेवलप डेवलप होने से ये रोक देती है। कुछ ऐसे फेरोमोन सिक्रीट करती है कि जो एक क्वीन डेवलप होने के बाद दूसरी क्वीन डेवलप नहीं हो पाती, कॉलोनी में केवल एक ही क्वीन रहती है। तो यहाँ पर ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रॉयल जेली फीड करने वाले क्वीन में डेवलप होते हैं। फिर नेक्स्ट है, जिन एग्स को लाइट फीडिंग मिलती है वो वर्कर में डेवलप होते हैं और वर्कर भी यहाँ two N that is diploid number of chromosomes are present in worker. Worker भी टू एन होते हैं और ये लाइट फीडिंग करने वाले जो एग हैं वो वर्कर में डेवलप होते हैं। और ये हमने कल भी बात की थी कि एक कॉलोनी में fifty to sixty thousand workers होते हैं। फिर नेक्स्ट आता है अनफर्टिलाइज्ड एग से डेवलप होने वाले ड्रॉन होते हैं। ये भी एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बनता है, that is N. इनमें नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स का केवल एक ही सेट होता है। फिर आगे हम यहाँ ये देखते हैं कि हनी बी का जो डेवलपमेंट है उसमें कितने कितने दिन लगते हैं। यहाँ पर ये हैचिंग की स्टेज है, अंडों से बाहर निकलने की, सेल कैपिंग की स्टेज है, सेल को बंद कर दिया जाता है, प्यूपा है, प्यूपा है, एडल्ट है और एमरजेंस फ्रॉम सेल, सेल से जो एडल्ट इंसेक्ट है उसका बाहर निकलने के डेज ये आप इस स्क्रीन से यहाँ देख करके आप अपने नोट्स में इसको लिख सकते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं मेथड्स ऑफ बी कीपिंग। जो apiculture है, बीज को रखा जाता है, उसके रखने के कौन-कौन से मेथड्स होते हैं। अब ये जो मेथड्स हैं वो दो प्रकार के होते हैं। Apiculture के दो इंपॉर्टेंट मेथड हैं। फर्स्ट जो मेथड है वो है indigenous methods of bee keeping. Indigenous means जैसे नेचुरल तरीके का हम इसको कह सकते हैं या प्राचीन तरीके का इसको मेथड्स ऑफ बी कीपिंग हम इसको कह सकते हैं। अब इसमें भी ये है कि ये जो इंडिजिनस मेथड है ये दो प्रकार का होता है और इसमें दो प्रकार के ही जो कॉम हैं वो इसमें बनाए जाते हैं। फर्स्ट तो जो आपको स्क्रीन में यहाँ पर दिख रहा है ये है फिक्स्ड हाइव।
ये आपको दिख रहा है, ये है फिक्स्ड हाइव, एक जगह ही फिक्स रहने वाला कॉम। तो ये जो फिक्स्ड है यह पूर्णतः प्रा, पूर्णतः प्राकृतिक प्रकार का होता है, नेचुरल टाइप का होता है, क्योंकि इसमें हनी बीज के द्वारा खुद के द्वारा ही दीवारों पर या फिर पेड़ों पर कॉम बनाया जाता है और आपने इसको नोटिस भी किया होगा। दूसरा ये जो आपको नीचे दिख रहा है ये है मूवेबल हाइव, जिसको हम एक जगह से दूसरी जगह पर ले करके <coughs> सॉरी ले करके जा सकते हैं। यह है, ये थोड़ा मॉडर्न प्रकार का है और ये आर्टिफिशियल इसमें ये जो वुडन बॉक्स है ये बनाया जाता है। लकड़ी का ये बॉक्स आपको दिख रहा है। इसमें जो हनी बीज हैं उनका कॉम इसमें बनाया जाता है हनी बीज के द्वारा। तो ये जो इंडिजिनस मेथड है इसमें भी दो प्रकार के यहाँ पर कॉम हमने पढ़े हैं। नेक्स्ट जो है वो है modern method of apiculture. Modern method, अब ये जो मेथड है वो साइंटिस्ट के द्वारा दिया गया है और जिसको बी स्पेस थ्योरी के अकॉर्डिंग इसको, इस मेथड को डेवलप किया गया था। तो ये आपको फोटोग्राफ दिख रहा है साइंटिस्ट का, लोरेंजो लॉरेन लैंगस्ट्रॉथ है और इनके द्वारा ही ये मॉडर्न मेथड डेवलप किया गया था, जिसमें एक जो बी स्पेस थ्योरी की हमने बात की तो बी स्पेस थ्योरी का मतलब होता है कि जो दो कॉम होते हैं, दो उनके नेस्ट होते हैं, उनमें प्रॉपर डिस्टेंस होना चाहिए ताकि जो बीज हैं वो अपना जो फंक्शन है वो इजीली अपना पूर्ण कर सकें। अब इसी मेथड में एक इम्पोर्टेंट कॉम होता है जो बनाया जाता है, हाइव होता है वो बनाया जाता है। ये है इसमें जो टिपिकल मूवेबल हाइव है, जो हमने अभी वुडन बॉक्स की बात की थी वैसा ही है, हल्का सा ये उसी के जैसा हमें दिखाई दे रहा है। ये भी एक वुडन बॉक्स होता है और इस इस टाइप को हम, इस टाइप ऑफ हाइव को हम लैंगस्ट्रोथ टाइप कहते हैं क्योंकि ये इन्हीं के द्वारा डेवलप किया गया था। अब इसमें आपको अलग-अलग पार्ट्स दिख रहे हैं, अलग-अलग पार्ट्स आपको दिख रहे हैं। तो यहाँ पर हम देखते हैं जो सबसे नीचे का होता है इसमें पार्ट, ये हाइव स्टैंड होता है। जो ये स्टैंड होता है वो इस वुडन बॉक्स को, इस हाइव को ये सपोर्ट देता है। फिर नेक्स्ट इसमें सेकंड पार्ट होता है बॉटम बोर्ड, ये वाला जो बोर्ड है। अब ये जो बॉटम बोर्ड होता है ये हाइव के लिए एक प्रॉपर बेस बनाता है आधार बनाता है। और, और इसी में हनी बीज होती हैं उनके एंट्रेंस एंट्रेंस भी इसी बॉटम बोर्ड के द्वारा होती है। बॉटम बोर्ड के ऊपर ये आता है standard brood box, standard brood box. ये जो ब्रूड बॉक्स है या इसे हम ब्रूड चैम्बर भी कह सकते हैं। ये जो चैम्बर होता है यह इसी में ही प्रॉपर जो उनका कॉम है उसको बनाया जाता है। जो हनी बीज के द्वारा कॉम बनाया जाता है वो इसी में हैंगिंग रूप से ये बनाए जाते हैं। नेक्स्ट आता है ये जो आपको ब्लैक वाली शीट दिख रही है ये है क्वीन एक्सक्लूडर। एक्सक्लूड मीन्स बाहर निकाले रखना या फिर एक ही स्पेस पर पर्टिकुलर उसको बनाए रखना, मीन्स क्वीन को अलग करने वाला। ये जो ब्लैक शीट आपको दिख रही है ये है, ये जिंक की शीट्स होती हैं जिनमें से होकर क्वीन बाहर नहीं निकल सकती, केवल वर्कर ही इसमें से निकल सकते हैं वो पोलन कलेक्शन के लिए। कल भी हमने पढ़ा था क्वीन का जो साइज़ होता है वो बड़ा होता है, वर्कर का साइज़ छोटा होता है, तो क्वीन इसमें से बाहर नहीं निकल सकती बल्कि वर्कर इसमें से बाहर निकल सकते हैं पोलन कलेक्शन के लिए। फिर और इसमें आप पर और ऊपर ये सुपर चैम्बर हैं, ये मीडियम डेप्थ सुपर है, ये शैलो सुपर है। ये जो सुपर होते हैं ये कॉम के लिए एडिशनल स्पेस प्रोवाइड कराते हैं ताकि अगर कॉम को और बड़ा या फिर हाइव को और बड़ा बनना होता है तो वो यहाँ पर ये जो कॉम है उनको बनाया जा सकता है। ये जो कवर है आगे इनर कवर और ये है आउटर कवर जिसे हम टॉप कवर भी कहते हैं। ये जो कवर हैं वो एक तरह से पार्टीशन करते हैं और एक हाइव की कवरिंग ये बनाने का काम करते हैं। तो इस तरह से डियर स्टूडेंट्स ये एक टिपिकल मूवेबल हाइव है और ये लैंगस्ट्रॉथ के द्वारा इसको डेवलप <coughs> किया गया था। तो इस तरह से डियर स्टूडेंट्स आई होप कि आपको आज के द्वारा ये आज जो हमने इसका लाइफ साइकिल पढ़ा है, इसके टाइप्स ऑफ हाइव पढ़े हैं, वो आपको समझ आए होंगे। ये जो डायग्राम है वो आप अच्छे से बना के अपनी नोटबुक में देखें और इसको लर्न करें। आज के लिए इतना काफ़ी है डियर स्टूडेंट्स, थैंक यू.